Supreme court में राम मंदिर पर फैसले की तारीख आने के बाद देश भर में पूजा अर्चना हो रही है। गाजियाबाद में श्री महर्षि वेद व्यास विद्यापीठ गुरुकुल में हवन का आयोजन किया गया, जिसमें यहां पर शिक्षा ग्रहण कर रहे विद्यार्थी भी शामिल हुए। इसके अलावा कुछ स्थानीय लोगों ने भी इस हवन में आहुति देकर इस बात की प्रार्थना की है कि सुप्रीम कोर्ट का अयोध्या का फैसला राम मंदिर के पक्ष में हो।
मेरा नाम आचार्य योगेश दत्त गौड़ है।
योगी जी, आप हम देख रहे हैं हवन कर रहे हैं अपने गुरुकुल के अंदर, अब काफ़ी सारे बच्चे भी हैं गुरुकुल के, किस लिए हवन किया जा रहा है, क्या वजह है?
जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट में जो अंतिम बहस चल रही है उसका हम चाहते हैं कि अच्छा फैसला आए। जहां रामलला विराजमान थे वहीं राम मंदिर बने और जो फैसला है वो हमारे राम मंदिर के पक्ष में आए। इसलिए हम सब अपने विद्यापीठ के विद्यार्थी, अध्यापक, सब लोग, पूरा स्टाफ इसलिए मिलकर के हवन कर रहे हैं कि जिससे वहाँ राम मंदिर बने और वो फैसला राम मंदिर के पक्ष में आए।
का
मेरा नाम जयवीर शर्मा है।
जयवीर शर्मा, अभी आप हवन कर रहे थे, कौन से स्कूल में पढ़ते हैं आप?
मैं श्री महर्षि वेदव्यास वेद विद्यापीठ में पढ़ता हूँ।
आप अभी हवन कर रहे थे, किस लिए हवन कर रहे थे?
मतलब सुप्रीम कोर्ट में जो अंतिम बहस चल रही है उसका फैसला अयोध्या राम मंदिर के लिए आए, हम इसलिए हवन कर रहे थे।
शेषराज रेग्मी।
आप कौन से गुरुकुल में हैं?
श्री महर्षि वेदव्यास वेद विद्यापीठ में मैं संस्कृत का अध्यापक हूँ।
अभी हमने देखा आप हवन कर रहे थे, हवन किस लिए कर रहे थे, क्या
हम हवन इसलिए कर रहे थे, वर्षों से हमारे जो रामलला हैं वो अयोध्या में त्रिपाल के अंदर विराजमान है। तो आज अंतिम सुप्रीम कोर्ट में उसका बहस चल रहा है। तो हम ये चाहते हैं, पूरा परिवार, पूरा देश आज ये चाहता है, जल्दी से जल्दी राम मंदिर बने, इस पक्ष में सुप्रीम कोर्ट का फैसला आए,
इसलिए हवन कर रहे थे।
इसलिए हवन कर रहे हैं।
दीपक पांडे।
दीपक पांडे, कहाँ पढ़ते हैं आप?
श्री महर्षि वेदव्यास वेद विद्यापीठम।
अच्छा, हमारा सवाल है, अभी आप हवन कर रहे थे, किस लिए हवन कर रहे थे?
जो सुप्रीम कोर्ट में बहस चल रही अयोध्या राम मंदिर के ऊपर, वो बहस कल ख़त्म हो जाएगी। जो बहस के ऊपर राम मंदिर बनाया जा रहा है, उसमें राम मंदिर के पक्ष में ही हो।
ऐसी आप कामना करते हो सुप्रीम कोर्ट से?
हाँ, इसलिए हम हवन कर रहे थे।
नाम देवी शंकर शर्मा है।
कहाँ पढ़ते हैं आप?
मैं गाजियाबाद शास्त्री नगर बागवाली कॉलोनी में श्री महर्षि वेदव्यास वेद विद्यापीठ।
अभी हमने देखा आप हवन कर रहे हैं, हवन किस लिए कर रहे थे?
अयोध्या राम मंदिर के ऊपर जो सुप्रीम कोर्ट में जो फैसला, अंतिम फैसला जो चल रहा है, वो हम चाहते हैं कि अयोध्या राम मंदिर के पक्ष में ही आए और इसलिए हम हवन कर रहे थे।
गाजियाबाद के थाना इंदिरापुरम पुलिस द्वारा चेकिंग के दौरान सेक्टर 12 और 14 वसुंधरा के पास एक मोटरसाइकिल पर सवार दो संदिग्ध व्यक्तियों को रोकने का इशारा किया गया, पर ये व्यक्ति नहीं रुके और भागते हुए जान से मारने की नीयत से पुलिस पर फायर झोंक दिया। उधर पुलिस की जवाबी फायरिंग में बदमाश गोली लगने से घायल हो गया और दूसरा बदमाश मौके से फरार हो गया। घायल अभियुक्त को गिरफ्तार कर उपचार के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है। गाजियाबाद के सिहानी गेट क्षेत्र के अंतर्गत नंद ग्राम में देर रात सड़क पर उस वक्त अफरा तफरी मच गई जब एक खड़े ऑटो में अचानक आग लग गई। आग लगते ही ऑटो धू धू कर जलने लगा। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये ऑटो धू धू कर जल रहा है। सूचना मिलने पर फायर ब्रिगेड की गाड़ी पहुंची और आग पर काबू पाया गया, लेकिन तब तक ऑटो जलकर खाक हो चुका था।
यहाँ पर आग लगी है एक ऑटो में, सर क्या है पूरा मामला और आप क्या स्थिति है?
आग पूर्ण रूप से बुझा दी गई है। सूचना प्राप्त होते ही एक फायर स्टेशन से फायर ब्रिगेड की गाड़ी आई और यहाँ देखा कि एक टेम्पो में आग लगी थी, जिसका नंबर था UP 37 AT 405।
Sir किसी तरह की कोई जनहानि तो नहीं है?
कोई जनहानि नहीं है।
पाली जिले में हो रही अवैध खनन को लेकर ग्रामीणों ने बजरी से भरे ट्रॉलर व जेसीबी को रुकवाया। वहीं इसकी सूचना पुलिस को दी गई। सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची। वहीं ग्रामीणों ने देर रात तहसीलदार को भी इसकी सूचना दी। सूचना मिलने पर तहसीलदार भी देर रात मौके पर पहुंचा। खबरों में बात करते हैं उत्तर प्रदेश के फतेहपुर की, जहां पर एक राहुल नाम के व्यक्ति को मस्जिद की अजान सुनना पसंद नहीं है। और हद तो तब हो गई जब राहुल नाम के व्यक्ति ने डालसो को झूठी सूचना दी कि मस्जिद का इमाम शराब पीकर हमारे साथ बदतमीजी कर रहा है। वहीं मौके पर पहुंची पुलिस भी अपना घटिया मानसिकता का परिचय देते हुए झूठी शिकायत पर मस्जिद के इमाम को गिरफ्तार कर थाने में ले गई। वहीं मुस्लिम पक्ष के लोगों में इस बात को लेकर खासा रोष है। मुस्लिम पक्ष के लोग मौके पर पहुंचे और इमाम साहब को थाने से छुड़वाकर झूठी शिकायत करने वाले युवक के ऊपर सख्त कार्रवाई करने की मांग करने लगे। उत्तर प्रदेश के महोबा जनपद में आने वाले त्योहारों के मद्देनजर खाकी द्वारा अभियान चलाए जा रहे हैं। शहर में खाकी चुस्त और दुरुस्त दिखाई दे रही है। नियमित रूप से अभियान चलाकर पुलिस भयमुक्त वातावरण बनाने का संदेश दे रही है। आने वाले त्योहारों के मद्देनजर खाकी द्वारा वाहन चेकिंग अभियान चलाए जा रहे हैं। फ्लैग मार्च कर जनता के बीच खाकी सुरक्षा का माहौल बनाया जा रहा है। सराफा व्यापारियों के साथ होने वाली लूट जैसी घटनाओं को लेकर व्यापारियों को विशेष पुलिस सुरक्षा भी मुहैया कराई गई है।
श्रीमान पुलिस महानिदेशक उत्तर प्रदेश महोदय द्वारा जो दिशा निर्देश निर्गत किए हैं, उस संबंध में पुलिस अधीक्षक महोबा महोदय द्वारा और अपर पुलिस अधीक्षक महोबा और क्षेत्राधिकारी नगर महोदय द्वारा नगर में सुरक्षा त्योहारों के दृष्टिगत जो हम लोगों ने प्लान तैयार किया है उसमें हम लोगों ने पहली चीज़ तो पर डे कम से कम 8 घंटे की चेकिंग है, मॉर्निंग में और इवनिंग में। दूसरे, जहाँ सराफा की दुकानें हैं वहाँ परमानेंट हम लोगों ने पिकेट कर दिया है दिन में और रात में, सुरक्षात्मक दृष्टि से। तीसरी चीज़, हम लोगों ने हर चौराहे पर सीसीटीवी कैमरे लगाए हैं जिससे हम लोग निगरानी कर रहे हैं और कोई भी सूचना प्राप्त होती है तो तत्काल उसको हम लोग उसको अटेंड करते हैं। अटेंड करने के बाद उस पर तत्काल तुरंत कार्रवाई की जाती है।